HR News YouTube Channel जो आपको रखे हर ख़बर से अपडेट हरियाना में होने वाले विधान सबाच चुनाओ का समय जैसे जैसे नस्दीक आता जा रहा है वैसे वैसे तलवा चाट राजनिती भी तेज होती जा रही है तलवा चाट राजनिती में एसे छुट भाईया नेता सामिल है जिनका अपना नय तो कोई जनाधार है और नहीं उनके चुनाओ जीतने की कोई संभाव नाए हैं तन्तु उनके मन में विधायक बनने की इच्छाय सात्वे आस्मान पर है इस तरह के छुट भाईया नेता अपने आकाओं के तलवे चाट चाट कार अपने परिवार जनों एवं अपने निकटवर्ती लोगों को जल्द ही सत्ता में आने के जुटे सपने दिखाने में लगे हुए हैं ये छुट भाईया नेता इस उमीद में अपने आकाओं के तल यही वजह है कि मन में सत्ता पाने की लालसा वैं अपने निची फायदे को ध्यान में रखते हुए इन छुटवया नेताओं ने तल्वा चाट राजनिती तेज कर दी है आए दिन नजारे देखने को मिल रहे हैं कि किस तरह छुटवया नेता अपने आकाओं की नजरों में प परस्तुत करते हुए अपने आका के साथ अपना फोटो परकासित करवा रहा है इस्थानिये लोगों की माने तो यह छुट वैया और चापलुस किसम के नेता चुनाओं के वक्त कुकर मुत्तों की तरह पैदा होते हैं और चुनाओं होने के बाद यकायक गायब हो जाते है इस्थानिये लोग बताते हैं कि उन्हें दिन बर कड़ी मेहनत करने के बाद भी अपने बच्चों का पालन पोसन करने वे अपने परिवार का गुजारा करना मुस्किल होता जा रहा है लेकिन इन छुट वैया नेताओं के हाथ में महंगे मुबाइल चमचमाती गाड़ी औ साथ में पांच साथ गुर्भों को देखकर लगता है कि इन पर महंगाई का और बेरोजगारी का कोई असर नहीं है उनकी रोगदार बाते भोले-भाले लोगों को किसी बड़े आदमी का होने का सहच भरम पैदा करने लगती है लोगों का कहना है कि आम आदमी की कमाई के र राजनिती करने वाले ऐसे छुट भईये नेताओं के पास आकिर इतना पैसा खर्च करने के लिए आता कहा से है नहीं इस तल्वा चार्ट राजनिती में ऐसे भी कुछ नेता है जो एक बार नहीं दो बार नहीं तीन बार नहीं चार बार नहीं बार बार चुनाओ हार कर भी अ चार नियू चैनल के लिए रिवाड़ी से मोहनलाल